Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 17 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और Monthly PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है इसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। Which country has the highest percentage of women members in their parliament? किस देश की संसद में महिला सदस्यों का प्रतिशत सबसे अधिक है? ऑप्शंस आपके सामने है क्यूबा, बोलीविया, रवांडा या फिर न्यूजीलैंड। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से आप आंसर कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, फिर आगे बढ़ेंगे। Which edition of India Water Impact Summit inaugurated in New Delhi? नई दिल्ली में भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन के किस संस्करण का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है सेवन्थ। तो आपको जानना चाहिए यूनियन मिनिस्टर फॉर जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने नई दिल्ली में seventh edition of India Water Impact Summit I W I S को इनोग्रेट किया है। इसका थीम रहा restoration and conservation of small rivers in a large basin. साथ ही फाइव पीस यानी कि people, policy, plan, programme and project, ये जो फाइव पीस हैं मैपिंग एंड कन्वर्जेंस से संबंधित, इन पर भी इंफेसिस किया गया है। Which edition of Indo Nepal joint training exercise Surya Kiran is being conducted? Bharat Nepal संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण का कौन सा संस्करण आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है सिक्सटीन्थ। ये इंग्लिश में जो सूर्य लिखा है सूर्य किरण है। तो जानिएगा Surya Kiran sixteen Indo Nepal joint training exercise है, इसका sixteenth edition Nepal army battle school Saljandy Nepal, यहाँ पे 16 से 29 दिसंबर 2022 तक कंडक्ट किया जा रहा है। आपको जाना चाहिए नेपाल की ओर से श्री भवानी बख्श बटालियन की आर्मी सोल्जर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वहीं भारत की ओर से फाइव गोरखा राइफल्स से इंडियन आर्मी सोल्जर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आपको जाना चाहिए सूर्य किरण ये एक बायनुअल एक्सरसाइज है, यानी कि साल में दो बार होती है और अल्टरनेटिवली यानी कि एक बार इंडिया ने किया, फिर अगली बार नेपाल होस्ट करता है और साल 2011 से ही इसको कंडक्ट किया जा रहा है। Mette Frederiksen has been re-elected as the Prime Minister of which country? Mette Frederiksen किस देश की प्रधानमंत्री के रूप में फिर से चुनी गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी डेनमार्क है। तो आपको जानना चाहिए मेटे फ्रेडरिक्सन ये डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर री-इलेक्ट कर ली गई हैं और साल 2015 से ही ये सोशल डेमोक्रेट्स की लीडर हैं। आपको जानना चाहिए 13 दिसंबर 2022 को इन्होंने अनाउंस किया कि एक कॉलिशन गवर्नमेंट बन रही है जिसमें social democrats, liberals and moderates ये सभी भागीदार होंगे और सबने डिसाइड किया है कि यही प्राइम मिनिस्टर के तौर पर कंटिन्यू करेंगी। आपको बता दें कुछ समय पहले इन्होंने प्राइम मिनिस्टर पद से इस्तीफा दे दिया था, नए इलेक्शंस हुए क्योंकि कोविड मिसमैनेजमेंट के कारण इनके खिलाफ यहाँ की जो पार्लियामेंट है उसमें अविश्वास प्रस्ताव जो है लाए जाने की प्रोग्राम बनाया गया था। डेनमार्क की अगर हम बात करें तो कैपिटल कोपेनहेगन है, करेंसी यहाँ की डेनिश क्रोन है। साथ ही आपको जानना चाहिए डेनमार्क की पार्लियामेंट का नाम है फोगेटिंग। साथ ही डेनमार्क को कंट्री ऑफ विंड्स बोला जाता है क्योंकि इस देश में जो विंड पावर जनरेशन है वो हाईएस्ट प्रोपोर्शन है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो पावर जनरेट की जाती है वो विंड के थ्रू की जाती है, इसलिए इसको कंट्री ऑफ विंड्स बोलते हैं। Which firm announced the launch of its consumer packaged goods brand Independence in Gujarat? किस फर्म ने गुजरात में अपने consumer packaged goods brand Independence को लॉन्च करने की घोषणा की? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा रिलायंस रिटेल। तो जानेगा रिलायंस रिटेल इसने अनाउंस किया है कि हमने गुजरात में अपना consumer packaged goods brand launch किया है जिसका नाम है इंडिपेंडेंस और कुछ समय बाद इसको पूरे भारत भर में रोल आउट किया जाएगा। तो ये एफएमसीजी ब्रांड इनका एफएमसीजी का मतलब होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। इस ब्रांड को लॉन्च किया गया है रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड द्वारा, जो कि इस रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड की एक एफएमसीजी आर्म है, इसकी एक सब्सिडरी है। अच्छा, आपको जानना चाहिए इससे पहले एक सॉफ्ट ड्रिंक ब्रांड रहा कैंपा, इसको भी रिलायंस ने एक्वायर किया। तो ये भी एक एफएमसीजी सेगमेंट में आता है, यानी कि fast moving consumer goods segment में आता है। आपको जानना चाहिए जो ये आरआरवीएल है यानी कि रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड, ये और भी जैसे जियो मार्ट है, जियो है, नेटमेट्स है, जिवा में, इसको भी ऑपरेट कर रहा है।
International Climate Club has been launched by which institution? अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब किस संस्था द्वारा शुरू किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है जी सेवन। तो ग्रुप ऑफ सेवन जी सेवन, इसमें जो कंट्रीज़ हैं इन्होंने अनाउंस किया है कि हमने इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब लॉन्च किया है उन कंट्रीज़ के लिए जो ग्लोबल वार्मिंग से फाइट करना चाहती हैं, उसको कंटेन करना चाहती हैं, और इसका अनाउंसमेंट किया है जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्ज के द्वारा। तो जी सेवन लीडर्स के साथ इन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की, तभी इन्होंने ये अनाउंस किया है इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब। तो जर्मनी ने ही क्यों किया है? क्योंकि जर्मनी के पास जी सेवन की प्रेसिडेंसी है इस साल के अंत तक, उसके बाद जो ये प्रेसिडेंसी है ये जापान को पास ऑन कर देगा। आपको जानना चाहिए क्लाइमेट क्लब जो बनाया गया इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब, तो ये इस बात पर जोर देगा जो पेरिस एग्रीमेंट है, जो ग्लोबल वार्मिंग है 1.5 डिग्री सेल्सियस तक लिमिट रखने का जो पेरिस एग्रीमेंट है, तो उस पर जो है प्रोग्रेस की जाए, उस पर आगे बढ़ा जाए। साथ ही अगर हम इसके सेक्रेटेरिएट की बात करें तो जो Organisation for Economic Cooperation Development है, साथ ही इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है, तो इनको बताया गया है, इनको कहा गया है कि इसके सेक्रेटेरिएट की व्यवस्था आप अपने यहाँ कीजिए। Which country was recently removed from the United Nations Commission on the Status of Women, UNCSW? किस देश को महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग से हटा दिया गया है? सही आंसर ऑप्शन ए ईरान है। आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस ने एक वोटिंग की है जिसमें ईरान को United Nations Commission on the Status of Women यानी कि यूएनसीएसडब्ल्यू से रिमूव कर दिया गया है 2022 से 2026 टर्म के लिए। आपको ये जानना चाहिए कि जो UN Economic and Social Council है इकोसॉक, तो इसके 29 मेंबर्स ने इसमें वोटिंग की है। 29 मेंबर्स ने फेवर में वोटिंग की है, 8 कंट्रीज़ ने अगेंस्ट में वोटिंग की है और 16 कंट्रीज़ ने दूरी बनाए रखी है, एब्सटेन किया है, इंक्लूडिंग इंडिया। आप सभी जानते हैं ईरान में पिछले कुछ समय से प्रदर्शन हो रहे हैं, यहाँ पर जो स्ट्रिक्ट ड्रेस कोड है उससे संबंधित। तो एक यंग ईरानियन कुर्द रही माशा अमीनी, तो 16 सितंबर को इनकी डेथ हो गई कस्टडी में। ये इस चीज़ का प्रदर्शन कर रही थी जो यहाँ पर स्ट्रिक्ट ड्रेस कोड है उसको लेकर प्रदर्शन कर रही थी, तभी से यहाँ पर कई सारे दंगे हो रहे हैं। आपको जानना चाहिए यहाँ पर U N U N C S W के बारे में, United Nation Commission on the Status of Women के बारे में। ये एक फंक्शनल कमीशन है United Nations Economic and Social Council की, और इसकी स्थापना 21 जून 1946 को की गई थी। हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूएसए में है। Indian and Chinese soldiers faced off on December 9, 2022 in which of these areas? इनमें से किस क्षेत्र में 9 दिसंबर 2022 को भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच झड़प हुई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है यांगत्से।
तो आप सभी जानते हैं अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में जो एल जो एल है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, उसके अलोंग इंडियन और चाइनीज़ सोल्जर्स के बीच में झड़प हुई और दोनों ही साइड से इंजरीज की बात भी सामने आ रही है। तो ये जो क्लैश हुआ है, ये झड़प हुई है, ये यांगत्से रीजन में हुई है और लगभग 20 इंडियन सोल्जर्स और इससे ज़्यादा चाइनीज़ सोल्जर्स इसमें इंजर्ड हुए हैं। Which small finance bank has tied up with HDFC Life for bancassurance partnership? किस लघु वित्त बैंक ने HDFC Life के साथ बैंक अश्योरेंस साझेदारी के लिए करार किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है AU स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो AU स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अनाउंस किया है कि हमने HDFC Life के साथ एक बैंक अश्योरेंस पैक्ट साइन किया है। बैंक अश्योरेंस पैक्ट मैं आपको कई बार समझा चुका हूँ। बाकी हमने हाल ही में ये पढ़ा था कुछ ही दिन पहले कि ICICI Lombard और AU स्मॉल फाइनेंस बैंक ने भी बैंक अश्योरेंस टाई अप किया है। और इसी दौरान मैंने आपको AU स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में भी जो बेसिक डिटेल है वो बता दी थी। Which bank partnered with Saadhan to provide digital microfinance solutions to feature phone users? Feature phone उपयोगकर्ताओं को डिजिटल माइक्रो फाइनेंस समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक ने साधन के साथ भागीदारी की? सही आंसर यहाँ ऑप्शन डी रहेगा, IDFC फर्स्ट बैंक। तो जानिएगा जो प्राइवेट सेक्टर लेंडर है IDFC फर्स्ट बैंक, इसने एक जो association of micro finance institutions है साधन, इसके साथ और Delhi based fintech solution provider Next Gen, इनके साथ पार्टनरशिप की है। किस लिए? To provide digital micro finance solutions to feature phone users. जो फीचर फोन यूजर्स हैं उनको डिजिटल माइक्रो फाइनेंस प्रोडक्ट्स प्रोवाइड कराने के लिए। IDFC फर्स्ट बैंक के बारे में आप जानते हैं, MD and CEO V Vaidyanathan है, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, टैगलाइन है always you first. Which regulator has shortlisted 7 global consultancy firms to use AI and machine learning for supervisory functions? किस नियामक ने पर्यवेक्षी कार्यों के लिए AI और मशीन लर्निंग का उपयोग करने के लिए 7 वैश्विक परामर्श फर्मों को शॉर्टलिस्ट किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है आरबीआई। तो जानिएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 7 ग्लोबल कंसल्टेंसी फर्म्स को शॉर्टलिस्ट किया है और किस लिए किया है? To use artificial intelligence and machine learning for supervisory functions. आप सभी जानते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक रेगुलेटर है, सुपरविजन करता है और इस जो भी इसके रेगुलेटर से संबंधित जो भी इसके कार्य हैं तो उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के थ्रू किस तरह से किया जा सके, किस तरह से उनमें और एडवांसमेंट लाई जा सके, इसके लिए इसने 7 ग्लोबल कंसल्टेंसी फर्म्स को शॉर्टलिस्ट किया है। ये सभी उन फर्म्स के नाम हैं, आप देख सकते हैं।
Which of the following countries was the world's top country for jailing of journalist? निम्नलिखित में से कौन सा देश पत्रकारों को जेल भेजने के मामले में विश्व का शीर्ष देश है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए ईरान है। तो देखिए, committee to protect journalist CPJ, इन्होंने कहा है कि पिछले कुछ समय से जो जर्नलिस्ट हैं उनको जेल में भेजे जाने की घटनाएं काफ़ी बड़ी हैं। और अगर हम भारत की बात करें तो भारत में फ़िलहाल सेवन इंडियन रिपोर्टर्स हैं जो जेल में बंद हैं, इससे पहले इतने नहीं हुए हैं। तो इन्होंने कहा है दिसंबर एक 2022 तक तीन सौ तिरसठ रिपोर्टर्स इस तरह की यातनाएं झेल रहे हैं। और इनमें अगर हम टॉप फाइव कंट्रीज़ की बात करें जहां पर सबसे ज़्यादा जर्नलिस्ट जेल में है, पहले नंबर पर ईरान है, फिर China, Myanmar, Turkey and Belarus. Turkey और बेलारूस की तो ऐसी दोस्ती है कि अगर एक उल्टा काम करेगा तो दूसरा जरूर करेगा, खास करके Belarus. Direct tax collections have grown by what percent to rupees 8.77 lakh crore on year in fiscal year 2022-23? वित्त वर्ष 2022-23 में प्रत्यक्ष कर संग्रह कितने प्रतिशत बढ़कर आठ दशमलव सात सात लाख करोड़ रुपए हो गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 24.26%। आपको जानना चाहिए जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शंस हैं फिस्कल ईयर 2022-23 के लिए ये 24.26% बढ़कर 8.77 लाख करोड़ रुपीस हो गया है। 30 नवंबर तक की बात की जा रही है। और फिस्कल ईयर 23 के लिए जो टोटल बजट एस्टिमेट्स हैं डायरेक्ट टैक्सेस के लिए, तो उसका 61.69% ये कलेक्शन रहा है। तो budget estimates for direct tax collection जो इस फिस्कल के लिए है वो 14.20 लाख करोड़ रुपीस है, जो कि फिस्कल ईयर 22 के लिए जो 14.10 लाख करोड़ है उससे ज़्यादा है। बाकी आप जानते हैं डायरेक्ट टैक्सेस में क्या आता है, जो कॉर्पोरेट पर टैक्स लगाया जाता है, इंडिविजुअल इनकम पर जो टैक्स लगाया जाता है, वो सभी डायरेक्ट टैक्सेस की कैटेगरी में आता है। Which agency has partnered with M one Exchange to provide liquidity to M S M Es? M S M Es को लिक्विडिटी प्रोवाइड या फिर प्रदान करने के लिए किस एजेंसी ने एम वन एक्सचेंज के साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है सिडबी। लिक्विडिटी का मतलब होता है पैसा देना, है ना, आ, मतलब जब ज़रूरत हो तुरंत आपके हाथ में पैसा, उसको बोलते हैं लिक्विडिटी। तो small industries development bank of India यानी कि सिडबी, जो कि प्रिंसिपल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं एम एस एम ईज़ को प्रमोट करने के लिए, उनके फाइनेंसिंग के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए, इसने एम वन एक्सचेंज के साथ पार्टनरशिप की है ताकि जो एम एस एम ईज़ हैं उनको फाइनेंसिंग की सुविधा प्रोवाइड की जा सके, वो भी कॉम्पिटिटिव इंटरेस्ट रेट्स पर।
आपको एम वन एक्सचेंज के बारे में जानना चाहिए। ये जो एम वन एक्सचेंज है ये एक ऑनलाइन एक्सचेंज है ट्रेड रिसीवेबल्स डिस्काउंटिंग सिस्टम इस प्लेटफॉर्म के लिए। तो तीन आते हैं इसके तहत, उनमें से एक एम वन एक्सचेंज भी है। आपको जानना चाहिए जो ये ट्रेड सेल लिखा है ना, ट्रेड रिसीवेबल्स डिस्काउंटिंग सिस्टम, इसको आरबीआई द्वारा रेगुलेट किया जाता है और ये एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है। किस लिए? For uploading, accepting, discounting, trading and settling invoices और बिल्स ऑफ एमएसएमईज। तो इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा। सिडबी के बारे में तो आप जानते हैं, स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। हेडक्वार्टर्स लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। चेयरमैन एंड एमडी हैं Siva Subramaniam Raman. Which company has signed a multi-year partnership with Finastra for the digital transformation of corporate banks in the Middle East? मध्य पूर्व में कॉर्पोरेट बैंकों के डिजिटल परिवर्तन के लिए किस कंपनी ने फिनास्ट्रा के साथ बहुवर्षीय साझेदारी पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन बी विप्रो है। जानिएगा विप्रो ने एक मल्टी ईयर पार्टनरशिप साइन की है फिनटेक फर्म फिनास्ट्रा के साथ for the digital transformation of corporate banks in Middle East. Middle East में जो कॉर्पोरेट बैंक्स हैं उनके डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। विप्रो के बारे में आप जानते हैं सी ओ एम डी थ्योरी डेलापार्टे हैं और हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। Which institution signed rupees four thousand four hundred forty four crore loan pact with S J V N Green Energy for one thousand megawatt solar project? किस संस्थान ने 1000 मेगावाट सौर परियोजना के लिए S J V N Green Energy के साथ 4444 करोड़ रुपए के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है I R E D A. तो जानिएगा Indian Renewable Energy Development Agency यानी कि I R E D A, जिसे इरेडा भी बोलते हैं, इसने एक लोन पैक्ट साइन किया है S G V N Green Energy के साथ, जिसके तहत जो एस जी वी एन का जो एक सोलर पावर प्रोजेक्ट है 1000 मेगावाट का बीकानेर राजस्थान में, तो उसको फाइनेंसिंग की सुविधा प्रोवाइड कराई जाएगी 4444 करोड़ रुपए की। I R E D A के बारे में आपको जानना चाहिए, इरेडा के बारे में। ये एक मिनी रत्न category 1 government of India enterprises है और Ministry of New and Renewable Energy के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में आती है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी को हुई थी, 1987 को। इसका मोटो है एनर्जी फॉर एवर और इसके जो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं सी एम डी, ये प्रदीप कुमार दास हैं। Which of the following has partnered with F I E O to help M S M S M Es in e commerce exports? निम्नलिखित में से किसने ई कॉमर्स निर्यात में एम एस एम ईज की सहायता के लिए एफ आई ई ओ के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है शिप रॉकेट। देखिए एम एस एम ई से संबंधित जो भी Current Affairs होते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। आज के सेशन में आपने देखा होगा कि कई सारे क्वेश्चंस इसी पर बेस्ड हैं।
तो देखिए, shipping solution company Ship Rocket, इसने पार्टनरशिप की है जो गवर्नमेंट की ट्रेड प्रमोशन बॉडी है federation of Indian export organisation FIEO के साथ। किस लिए? To support MSME e commerce exporters showcase their product on the B to B market place Indian business portal. तो ई कॉमर्स एक्सपोर्टर्स जो है, MSME e commerce exporters हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए साझेदारी की गई है। बाकी आपको जाना चाहिए जो ये FIEO है, federation of Indian export organisation, इसके डायरेक्टर जनरल अजय सहाय हैं। The windfall tax on locally produced crude oil has been cut to rupees 1700 per ton from rupees 4900 per ton. स्थानीय रूप से उत्पादित कच्चे तेल पर विंडफॉल टैक्स को उनचास सौ रुपये प्रति टन से घटाकर सत्रह सौ रुपये प्रति टन कर दिया गया है। तो इस तरह से सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। देखिए, इससे पहले मैं आपको ये पूरी बात बताऊं, सबसे पहले आपको जानना चाहिए विंडफॉल टैक्स क्या होता है या विंडफॉल क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा, समझ में आए तो बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। देखिए, विंडफॉल का मतलब क्या होता है, इस तरह की इकोनॉमिक कंडीशंस आ जाएं जिनकी वजह से किसी एक क्षेत्र को नॉर्मल से ज़्यादा फ़ायदा हो जाए, उसको बोलते हैं हम विंडफॉल। ठीक है, आप समझ रहे हैं। जैसे कोविड के टाइम पर क्या हुआ, जो ये सैनिटाइज़र हो गए, मास्क इंडस्ट्री हो गई, ऐसे तो नॉर्मल चलता था, नॉर्मल से भी नीचे चलता था क्योंकि कोई यूज़ नहीं करता था। लेकिन अचानक से कोविड आया और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं बिकने लगे। सैनिटाइज़र देखो कितने बिके, मास्क देखो कितने बिके, है ना। तो उन तो जो जो प्रोड्यूसर थे, मास्क के प्रोड्यूसर थे या फिर जो मैन्युफैक्चरर थे, उन्होंने तो अपने आप से कुछ नहीं किया ना, कुछ ऐसी कंडीशंस आई कि उन्हें फ़ायदा होने लगा, इसको बोलते हैं विंडफॉल। और अगर इस तरह के फ़ायदे पर अगर टैक्स लगाया जाता है उसको बोलते हैं विंडफॉल टैक्स। एक और मैं एग्जांपल दे देता हूँ। अब रशिया यूक्रेन जो वॉर जो चल रहा है, जब ये अपने पीक पर था, पीक पर तो खैर अभी भी है, एक साल होने वाला है, पीक पर ही है। तो अभी हमने देखा कि जो कच्चे तेल के दाम है one thirty nine dollar पर बैरल पहुँच गए। तो इससे क्या हुआ, अब हमारे इंडिया में जो डोमेस्टिक जो क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर हैं, जैसे कि आपका ONGC है, ऑयल इंडिया है, तो इनको बहुत फ़ायदा हुआ क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल के दाम बढ़ गए। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सोचा कि हम यहाँ क्यों बेचें, हम बाहर बेचेंगे, जब बाहर हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हमें ज़्यादा मुनाफा होगा। तो सरकार ने क्या किया, उस पर टैक्स लगाया। ठीक है, तो इनको फ़ायदा क्यों हुआ, अब जो यहाँ की लोकल जो ये फर्म थी, क्रूड ऑयल प्रोड्यूसिंग जो फर्म थी, इन्होंने अपने आप से तो कुछ नहीं किया, लेकिन इकोनॉमिक सिचुएशन कुछ ऐसी बनी कि इनको फ़ायदा होने लगा, उसको बोलते हैं विंडफॉल। और इस पर जब टैक्स लगाया उसको बोलते हैं tax, windfall tax. I hope आपके बात समझ में आ गई होगी विंडफॉल टैक्स किसे बोलते हैं। अब जानेंगे हम इस क्वेश्चन को। और आपको पता है जो ये विंडफॉल जो सिचुएशन बनी इस तरह से, तो O N G C, oil India, GAIL, इन्हें all time high net profit प्राप्त हुआ।
तो चलिए अब देखेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए गवर्नमेंट ने क्या किया है जो, हाँ अब देखिएगा, अब गवर्नमेंट ने ये भी कहा था कि जो डोमेस्टिक हमारी नीड्स हैं उनको पूरा कीजिए, उसके बाद आप जो है एक्सपोर्ट कीजिए तेल वगैरह, और जो एक्सपोर्ट करेंगे उस पर भी हम टैक्स लगाएंगे, क्योंकि आपको तो मुनाफा हो रहा है, बिना कुछ किए आपको मुनाफा हुआ है, तो उस पर हम जो है टैक्स लगाएंगे, तो गवर्नमेंट की जेब में भी उससे पैसा जाता है। तो देखिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो domestically domestically produced crude oil है उस पर विंडफॉल टैक्स को घटा दिया है, और जो डीजल है उस पर जो लेवी है यानी कि जो टैक्स है वो भी रिड्यूस कर दिया है। तो ये 16 दिसंबर से इफेक्टिव हो गया, लागू हो गया है। तो जो क्रूड ऑयल है उस पर जो विंडफॉल टैक्स है वो उनचास सौ रुपीज़ पर टन से घटाकर सत्रह सौ रुपीज़ पर टन कर दिया है। आप सभी जानते हैं ये जो विंडफॉल टैक्स है ये एक जुलाई को इंट्रोड्यूस किया था इस क्रूड ऑयल के लिए, और सरकार जो है हर दो हफ्ते में इस विंडफॉल टैक्स को रिवाइज कर ही रही है तब से। बाकी आप जानते हैं जो क्रूड ऑयल है इसको पंप आउट किया जाता है ग्राउंड से, फिर इसको जो petrol, diesel, aviation turbine fuel इसमें कन्वर्ट किया जाता है। साथ ही आपको ये जानना चाहिए जो स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी है पेट्रोल पर वो अनचेंज रहेगी यानी कि नील रहेगी। वहीं जो विंडफॉल टैक्स है high speed diesel for exports, इसको आठ रुपये से घटाकर पाँच रुपये पर लीटर कर दिया गया है। बाकी जो लेवी है एविएशन फ्यूल एटीएफ पर, इसको भी 1.5 रुपीज़ पर लीटर कर दिया गया है। तो I hope आप विंडफॉल टैक्स समझ गए होंगे। मैं इस, इसी तरह से समझा सकता था आसान से आसान शब्दों में। समझ में आ गया तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Argentina's Lionel Messi announced his retirement after the Qatar FIFA World Cup. How many times has he won Ballon d'Or awards? Argentina के लियोनेल मेसी ने कतर फीफा विश्व कप के बाद अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। उन्होंने कितनी बार बैलन डी'ओर पुरस्कार जीता है? सही आंसर ऑप्शन डी सेवन है। तो जानिएगा जो अर्जेंटीना के कैप्टन है लियोनेल मेसी, इन्होंने अनाउंसमेंट की है कि फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस जो कि कतर में हो रहा है, इसका जो लास्ट मैच होगा इनका, यही अंतिम, ये इनका फाइनल गेम होने वाला है अपने देश के लिए, देश के लिए अपने। और आपको जानना चाहिए इनका फिफ्थ वर्ल्ड कप है, एक ज़्यादा है किससे, मैराडोना और मैशरेनो, मैस्केरानो, इनसे एक ज़्यादा है, यानी कि उन्होंने फोर वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट किया है और मेसी ने जो है पांच वर्ल्ड कप खेल चुके हैं अभी। आपको जानना चाहिए अर्जेंटीना का जो वर्ल्ड कप स्कोरिंग रिकॉर्ड है उसको भी हाल ही में इन्होंने तोड़ा है और इन्होंने ग्यारह गोल्स जो हैं दाग दिए हैं अर्जेंटीना के लिए, one more than Gabriel Batistuta.
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए इन्होंने most appearance in World Cup इसका जो रिकॉर्ड है वो भी इन्होंने इक्वल कर लिया है जर्मनी के लोथर मैथोस के साथ। तो ट्वेंटी फिफ्थ टाइम ये खेलने के लिए उतरे थे हाल ही में सेमीफाइनल में। अर्जेंटीना के बारे में आपको ये भी जानना चाहिए, इन्होंने अर्जेंटीना की टीम ने दो बार वर्ल्ड कप जीता है और लास्ट टाइम इन्होंने 1978 में जीता था। मेसी की अगर हम बात करें तो मेसी ने सात बार बैलन डी'ओर अवार्ड्स जीते हैं, छः बार यूरोपियन गोल्डन शूज़ जीते हैं और ये पेरिस सेंट जर्मन के लिए खेलते हैं, ये क्लब है इसके लिए खेलते हैं। फुटबॉल की जानकारी मुझे बहुत कम है। Which country has announced the historic nuclear fusion breakthrough? किस देश ने ऐतिहासिक परमाणु संलयन सफलता की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन ए है यूएसए। तो आपको जानना चाहिए यूनाइटेड स्टेट्स, इन्होंने अनाउंस किया है कि हमें एक न्यूक्लियर फ्यूजन ब्रेक थ्रू मिला है और इसके तहत जो क्लाइमेट चेंज से जो हमारी फाइट है उसमें मदद मिलेगी और क्लीन एनर्जी की ओर हम अग्रसर होंगे। तो यहाँ पर जो California based Lawrence Livermore National Laboratory है एल एल एन एल, तो यहाँ के रिसर्चर्स ने कहा है रिसर्चर्स ने कहा है कि फर्स्ट टाइम हमने फ्यूजन रिएक्शन को इग्नाइट करने के लिए जो एनर्जी जनरेट होती है ना, जो एनर्जी लगती है फ्यूजन रिएक्शन को आ, मतलब प्रोड्यूस करने के लिए, इग्नाइट करने के लिए जो एनर्जी लगती है उससे ज़्यादा हमने प्रोड्यूस की है, यानी कि नेट एनर्जी गेन हमको प्राप्त हुआ है, ये इन्होंने कहा है, जो कि क्लीन पावर की तरफ दरवाजे खोलता है। आपको जानना चाहिए न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में आप सभी जानते होंगे, जब टू और मोर लाइट न्यूक्लियर कोलाइड करते हैं तो एक हैवियर न्यूक्लियस बनता है, उसको बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। और hydrogen bomb nuclear fusion reaction पर कार्य करता है, प्रिंसिपल पर कार्य करता है। स्टार्स और सन जो है फ्यूजन रिएक्शंस इनमें होती है। ये अपने आप में ही क्वेश्चन है, एसएससी और जो वनडे एग्जाम होते हैं उनमें काफ़ी बार पूछा जाता है सन में कौन सी रिएक्शन से है, तो न्यूक्लियर फ्यूजन। हाइड्रोजन बम का ही पूछ लेते हैं। वहीं अगर हम बात करें न्यूक्लियर फ्यूजन की, तो किसी एटम के जो जो न्यूक्लियस है जब वो दो लाइटर न्यूक्लियर में स्प्लिट हो जाता है उसको बोलते हैं न्यूक्लियर ये फ्यूजन। और एटॉमिक बम जो है ये प्रिंसिपल ऑफ न्यूक्लियर फ्यूजन पर वर्क करता है। Which company signed an MOU with the National Skill Development Corporation to provide digital skill training to youth? युवाओं को डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस कंपनी ने राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी है आर्सेलर मित्तल निप्पॉन स्टील।
तो देखिए, steel maker ArcelorMittal Nippon Steel India, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ, एनएसडीसी के साथ। किस लिए? To provide digital skill training to more than 1600 young people across the country. तो 1600 से ज़्यादा जो यंग पीपल हैं भारत में, उनको डिजिटल स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड कराने के लिए। अच्छा, एनएसडीसी के साथ एक और समझौता किया गया है, ये किया है वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट ने। तो इसके तहत ये क्या करेंगे, जो एमएसएमईज हैं उनको कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम के तहत ये समझौता किया गया है वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट ने। एनएस अच्छा, ये तो एनएसआईसी के साथ है, माफ़ कीजिएगा, एनएसआईसी के साथ है, ऊपर वाला एनएसडीसी के साथ है और ये वाला एनएसआईसी के साथ है, ठीक है। तो दोनों सिमिलर है इसलिए मैंने एक साथ क्लब किया हुआ है। वॉलमार्ट और फ्लिपकार्ट ने नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन के साथ जो है हाथ मिलाया, किस लिए? To accelerate capacity building for micro micro small and medium enterprises. और ये किस मौके पर किया गया? तो वॉलमार्ट का जो वृद्धि सप्लाई डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसके तहत बीस हज़ार एम एस एम ईज को जो है ट्रेनिंग कंप्लीट कर दी गई है। अगर हम बात करें एनएसडीसी की, तो आपको जानना चाहिए 31 जुलाई 2008 को इनकॉर्पोरेट किया गया था under section 25 of the Companies Act 1956। इसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत सेटअप किया गया था as public private partnership model. Government of India के इसमें 49% शेयर कैपिटल है और बाकी जो 51% है ये प्राइवेट सेक्टर के पास है। वेदमणि तिवारी इसके सीईओ हैं। बात हम कर रहे हैं एनएसडीसी की। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखेंगे। Where was Shri Aurobindo born? Answer is Kolkata, West Bengal. In which year was the Assam Accord signed? 15 August 1985. The stone polling ceremony is related to which festival? Hornbill Festival. Which agency topped grievance redressal index in November fourth month in a row? UIDAI. Central Board of Indirect Taxes and Customs celebrated the completion of 60 years of Custom Act 1962 on which date? December 13. Name the Indian origin boy who has become the youngest Singaporean to finish the Everest Base Camp trek in Nepal. Om Madan Garg. The first trial of uh, the first trial for Gaganyaan is being planned for the end of 2023 or early 2024. This will be followed by sending a humanoid and then with a, uh, with the crew on board. What is the humanoid called? Answer is Vyom Mitra. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करते रहिएगा। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Vijay Diwas is celebrated on which day? Murudeshwara temple is in which state? In which country has the US Space Force established a unit recently at the Osan Air Base?
Bad loans worth rupees crore have been written off by banks during the last five fin- financial years. Who has been appointed as the managing director of National Dairy Development Board? Which satellite maker becomes or has become first Indian space tech startup to close 3.5 million US dollar seed funding round? Which bank filed an insolvency application against Zee Entertainment Enterprises for initiating a corporate insolvency resolution process? The FCRA license of how many NGOs were cancelled by the government between 2019 and 2021 for alleged violation of the law? तो इन आठ क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए मैं असाइनमेंट क्वेश्चन में वो वाले क्वेश्चन लेकर आता हूँ करंट से संबंधित या फिर स्टैटिक से संबंधित, जिनमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं होती है, ये केवल 1 Liner होते हैं। जो एक्सप्लेनेशन के लिए है वो तो मैं आपको शुरुआत में बता ही देता हूँ, जो शुरुआत में हम करते हैं, ठीक है। ये केवल ऐसे होते हैं जिनमें आपको एक वर्ड का आंसर देना है। तो चलिए इन आठ क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.